आज आपका बहुत इंपोर्टेंट चैप्टर चैप्टर नमर 9 कोडिनेट जो बैट्री स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आपके 9.1 एक्साइज है उसको स्टार्ट करने से पहले कुछ बैसिक्स बाते बता दूँ जो शोट ट्रिक की तरे काम करेगी उसके बाद में आपके 9.1 कंप्रेट हो जाएगी जैसे देखो कि सबसे पहले यह द्यान ने करना बिल्कुल बैसिक सी बात है कि जब भी जैसे किसी के कोडिनेर्स फाइंड करने हो मैं लोग किसी के निर्देशंक निकालने हो तो मैं जैसे मैंने कहा कि P और यहां पर लिए जैसे 4,5 इसका मतलब यह बच्चे कि यह X है और यह Y है मतलब हमेशा पहली वेल्यू किसकी होगी X की दूसरी वेल्यू Y की होगी और जब भी आप कोई वेल्यू देखोगी जैसे इसके अंदर देखोगे अभी तो सबसे पहले X की वेल्यू देखने है अपनों उसके बाद Y की वेल्यू देखने है और लेकिन यह इस कंडिशन में भी हो सकता है 4,5 अभी दोनों 4 और 5 दोनों प्लस में है लेकिन यह अगर P ऐसा हो अगर इसके लिए चोटी सी और समझा आफ आले खी वी दीशना को इसके अंदर 4 Quadrant होते हैं यदि 4 चतुर्थांच होते हैं 4 चतुर्थाँच होते हैं चतुर्थांच होते हैं पैसे चतुर्थांच को इंगलिशन बोलते हैं Quadrant ठीक है यह चार कौन-कौन खेते हैं 1st, 2nd,3 और फोर्द ये फ्लस प्लस होता है और टीसरा मैनस मैनस होता है ठीक है? इसको तड़ मतलब बतादा हूं क्या? इस फ्लस प्लस का मतलब अच्छा y हो आ कि ये भी विल्यू प्लस की बिल्यू प्लस की ये आप जानती हो एक्स डेश Y य देश तो यह भी प्लस की यह भी प्लस की इसलिए प्लस प्लस इसकी बात करने तो यह होता है माइनस प्लस ठीक है यानि कि यह X वाली तो माइनस की और यह प्लस की और यह होता है माइनस माइनस इसका मतलब यह वेल्यू भी माइनस की और यह वेल्यू भी माइनस की यानि एक्स और आप सेखने वाले हो इसके बाद में डिस्टंस फॉर्मॉला लगए का बहुत एजी वान टू फाइव जो क्योशन आपके है वो वनमाक्स में एक्जाम आ सकते हैं कुछ ज्यादा इंपोर्टन नहीं है लेकिन वनमाक्स में ऐसे क्योशन आ जाते है इसलिए बैसिक जाना पी यानि की पी के निर्देशंग तो पी के निर्देशंग क्या हो जाएंगे पी रहे हैं सबसे पहले देखो एक्स की वेल्यू मैंने का दाना सबसे पहले एक्स देखना है तो एक्स पर तो है पांच ठीक है तो एक्स ता लिख देंगे अपन पांच क्यों सबसे पहले एक इन पर मिलके, P बना, या इसे कोडिनेट क्या बनागे, 5,3, तो P कांथर क्या आगे 5,3, इसे ही, कोडिनेट्स of Q, कोडिनेट्स of R, कोडिनेट्स of S, ठीक है, चारों पन लिख देंगे, अगर भबात करें, क्यों की, क्यों यह रहा है, सब से पहले क्या देखना है, X, तो X पर है minus 4 yes, comma Y का है 6 तो क्योंकि हो गया minus 4,6 फिर है R, R का अपना अगर देखें तो R पर X है minus 3 ठीक है, X तो गया minus 3 और ये हो गया Y पर हो गया minus 2 तो minus 3, minus 2 S की बात करें तो X पर तो है plus का 1 yes, comma Y पर है इसके निए दिशान के इस तरीके से चार हो आपके answer हो के simple सी बात है, लेकिन बहुत जरूरी क्या सीखना है, पहले X फिर Y क्योंस नमर सेकंड लेको बचे plot the points of the following coordinates याने कि निर्दशांगों वाले बिंदूं को आलेखित करो, आलेखित करों का आपको इसको इसे graph बना, graph और जो बनाते है X और Y के उसमें दिखाना है, ठीक है तो पर चाहें तो इसको बचे कुछ नाम दे सकते हैं थोड़ी statement लिख देना let a n की 1,2 देखो मैं हर चीज का statement लिखाऊंगा इसे हैं, फॉर्मल्टी नहीं c होगया, minus 2, minus 4 d होगया, 3, minus 2 e होगया, 2,0 और f होगया, 0, फिखी लिखें, let a, b, c, d, e, f और दो कोडिनेट, ठीक है, यानि के माना की india लिखें लिखेंगे माना की A, B, C, D, E, F निर्देशंक है अगर यह निर्देशंक है कोडिनेट से तो अपन ग्राब बनाएंगे इसका अलेकीर करेंगे इसको अक्षेश भी दिखाएंगे मतलब जैसे कि यह X है तो X- यह Y है तो Y- इसमां हाइस्ट वैल्यो देख लो इसमां ग्राइस्ट वैल्यो है 4 तो थीक आप 4 तक काउंटिंग लिख देए 4, 3, 2 यह अपने इसाब से आप लिख सकते हो यह 0 हो गया –1, –2, –3, –4 –1, –2, –3, –4 1, 2, 3, 4 इस तरीके से अब इसको शो करना है पर सबसे पहले इसे एक को डिखाया A है 1, 2, X का 1, Y का 2 यह मैंने बता दिया आपको तो X का 1 कैसा है? प्लस वाला हो नहीं यानि कि इसका मतलब X का प्लस यह रहा और Y का 2, वो भी प्लस का तो इसका मतलब यह यहां हो इसका 2 और इसका 1 ठीक है? यह होगा अपना A 1, 2 फिर B है –1, 3 X का –1, X का –1 यह रहा और Y का 3 यानि कि प्लस का यह रहा ठीक है? यह होगा अपना B –1, 3 आप चाहो तो इसको यह से डोट डोट दिखा सकते हो इसको भी यहां से 3 पे और इदर –1 पे डोट डिखा सकते हो अब है C C की बात करें तो वो है –2, –4 X का –2 यह रहा और –4, Y का यह रहा तो यहां जाए लिए ठीक है तो यह अपना ऐसे दिखा देने यह आपका C होगया –2, –4 इसके बाद बात करें डी की तो D है, X का 3 X का 3 प्लस वाला यह रहा और Y का – देने नीचे यह रहा है, Y का –2 इसकी सीद्वा जाए ठीक है तो यह होगया अपना D –3, –2 इसके बाद में E E पर X का 2 है प्लस वाला और Y का 0 मतलब 0 है सबका एक ही जग होता है तो यह रहा अपना E 2, 0 इसके बाद में F F है 0, 3 X का 0 यह रहा और Y का 3 प्लस का इन की यह रही है तो यहां आजाएगा आपका F 0, 3 तो इस तरीके इसे इसके कोडिनेट्स दिखाने है और शो करने है तो आपने आले खीवदी से शो कर दीए यह सिंबल सा है Q2 आज Q3 देखो By taking rectangular coordinates Axis plots The point दे रहे हैं आपको O00 P3,0 R0,4 O P की वार इसे rectangle Then find coordinates of Q आपको एक आयत दे रहे हैं उसके निर्देशांग दे रहे हैं बिंदू यहां पर दोट का मतलब हिंदी वाल बच्चे यह देख लाना 4 और 3 पॉइंट यहीं पर लिखे हैं को आले कीद कीजिए यदि O.P.Q.R. एक आयत है उसके पूरा rectangle तो Q के coordinate की आऊँगे ठीक है तो देखो अगर अपने इसको शो करें तो देखो पच्चे यह शो ऐसे हो जाएगा कि पहलो इसके highest value देख लो highest value कितनी है highest value उपन अगर बात करें highest value इसकी 4 है तो 1,2,3,4 बस 4 तक अपन numbering कर देंगे इसकी ठीक है minus 1 होता है इदर यह minus 2 minus 3 minus 4 ठीक है x, x ratio हो गया y, y 1 minus का minus 2 minus 3 minus का 4, 1,2,3,4 इदर भी तो इस तरीके से अब अब आपन show करें इसको O को O है 0,0 तो यह तो यहीं पर आगया O क्या आगया 0,0 वो दिखा दिया पिर P, P पर x तो है 3 प्लस का, तो x तो यह पूरा x है लेकिन यह minus 3 प्लस तो 3 आएगा 3,0,0 का मतलब इसी लाइन पर आएगा, तो यह हो जाएगा अपना P, 3,0 यह हो गया अपना P यहां पर ठीक है, यह हो गया, इसके बाद में R, R में है 0 और Y का 4 0 तो यह रहा, लेकिन Y का 4 का मतलब यह रहा, तो यह अपना हो गया R, R हो गया 0,4 क्योंगी पहले x लिखा जाता है अब उसने कहा कि यह O, P, Q, R एक rectangle है, तो अगर अपने इसको मिलाएं, इसको इधर बढ़ाएं तो हमें यह एक point मिलता है Q यह Q मिल जाता है Q है, x पहले लिखा जाएगा तो x पर तो है 3 और y पर है 4 तो यह rectangle बन गया और Q के जो coordinates उसने पहुछे थे coordinates of point Q कितना हो जाएगा 3,4 Q के निद्दे शंक 3,4 होंगे यह पिर है, ठीक है तो इस तरी के जिसे सिंपल सा Q3 complete हो गया Q4 देखो बच्चे plot the points आपको दे रखें इसको आपको आलेखित करना है ठीक है, और फिर आपको यह कहना which figure is obtained by joining them seriously, यानि कि इनको crumbs जिसे सदेर के वह से करना है अगर आपन तो डाइग्राम कैसा बनेगा पहले आपन डाइग्राम बनाते हैं उसके बात देखेंगे कि करम जो भी शीरिल जमाना है कैसे जमाना है ठीक है ठीक है अब देखो इसको कुछ आप नाम दे सकते हैं अपने इसाब से भी सी डी कुछ भी ठीक है अगर इसको ए दिया यह बी यह सी यह डी और यह ए एक की बात करें तो वह है माइनस वन जिरो इसका मतलब एक्स माइनस वन लेना है एक्स का माइनस वन ने इस तरफ फिर रहा और y का 0 मतलब 0 तो यही रहा तो यहां आ जाएगा a पहले minus 1 लिखेंगे फिर 0 क्यों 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 पहले x लिखा जाता है second b b है plus का 1 yes और 1 और 0 यानि कि यहां जाएगा आपका b 1,0 फिर c है 1,1 c मतलब x का भी 1 y का भी 1 तो देखो x का 1 यह रहा y का 1 यह तो इसकी सीध में जाएगा उपर यहां जाएगा ठीक है यह हो जाएगा आपका c c है 1,1 लिखाना यह यहां पर जो b था न वो तो यहां है 1,1 यह समझ जाना ठीक है फिर d d में 0,2 x का 0 y का दो यह रहा हो तो यह अपना यहां हो जाएगा d 0,2 फिर e minus 1 x का यह रहा और plus 1 इसकी सीध में आ जाएगा यहां ठीक है जैसे यहां a था न यहां a है minus 1,0 पहले से यह और अब इसी सीध में यहां 1 प्लस का इधर minus 1,1 यह पूरे कोडिनेट बन गए अब फिर उसने कहा कि जो आपने कोडिनेट दिखाएं जो निदेशंग दिखाएं उनको जोईन भी करो तो जोईन अगर अगर अपने करें देखो इसको आगे बढ़ाओ इस सी डी ए एक छोटी शेप बनेगी आप अपने इचास अपने ग्राफिक हो भी मना सकते हो वनमाक्स के अंदर से क्योशन आता है सिंपल ठीक है तो इस तरीके से आकरती जो मैं मिली वो क्या बन गई लिग देना प्राप्त आकरती एक पंच बुझ है पांच बुझ है इसमें आपका एक क्योशन नमर फॉर कंपलेट होगी है हमची क्योशन नमर फिप्त काफी अच्छा क्योशन है ड्रोग क्याडिलेटरल इफ इट्स वर्टिस अर फॉलोई यानि कि चतुरभुझ बनाना है अगर आपको शिर्ष जो ही दे रहें ये इंस है तो वो जो के लिए मनदब डाइग्राम के अनुसर बनाएं तो देखो यह अपना एक्स एक्स देश वाई और वाइट है हाइस्ट वेल्यू कितनी आठ दस तक है दो वन टू तू त्री फोर फाइब सीक्स सेवन एफ नाइफ ना दिंगे अपन कि इसके बाद है कि इधर भी सब्सक्राइब कि आपको काउंटिंग लिख जानी है चीक है ऐसे उपर भी हो जाएगी दस्तर वन टू टू ट्री फोर फाइफ सेक्स सेवन एफ नाइन और यह पूरी नम्रिंग अपन कर दी अब ए हैं वन कॉमा वन वन कॉमा वन का मतलब यह वाला वन और यह दोनों एक्स और वाई दोनों प्लस के वनने तो यह आगे अपना यह ठीक है यह और इसका आप डोट से दिखा दोगा साट अब दोता की समझ माँ जाएगा आपके यह होगी फिर बी है दो कॉमा चार दो का मतलब पहला एक्स दो है वाई चार तो एक्स का दो प्लस का वाई का चार यह रहा इसकी बिल्कुल सीद में ठीक है पिर सी में ए आठ सी में एक्स आठ मनलब यह राट और वाई चार तो यह दोनों प्लस कहीं चार की और आठ की सीद में देख लो यह हाँ सम्थिंग लगब ठीक है वाप बनाओगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा ऐसे ही डी में ए दस और एक और दस की सीद में यह हाँ जोइन करें तो यह स्ट्रक्टर बनेगा आपका डाइराम बनेगा ऐसा अंतर यह वाली बुजा और यह वाली बुजा पैलल का में दो समांतर है और दो नौन पैललुंगी इसा मान तरे, इसका मतलब यह डागराम कैसा बन गया, यह structure बन गया, समलम, ठीक है, समलम का मतलब trapezium, ठीक trapezium बन गया, समलम चतरबुज बन गया, क्या लिट्रल का क्या नाम हो गया, समलम चतरबुज, यानि की trapezium, इस तरीके इस यह first बात तो हो गया, complete, ऐसे second part की प्रंग और इस बात बात, यह बता दिया आपने, 1,2,3,4,5,6 ले लिए ले लिए, खोड़ करें, इसको भी a,b,c,t मान लो, ए है माइनस दो माइनस दो तो यह X का माइनस दो और Y का माइनस दो इसका मतलब यह आजाएगा अपना यहाँ फिर B है माइनस का 4 X में X माइनस का 4 यह रहा और प्लस का 2 यह रहा ठीक है C है माइनस का 6 X में माइनस का 6 X में यह रहा और माइंस का दो नीचे हैं जावाँ यहाँ थिक है दो की और 6 की सीध में फिर है माइनस माइनस का चार aci ह्लाँ एक यह रह और 6 इसकी सीध में आ ज़ब आप यह रहाँ ठीक है तो इस तरीके से यह अगर मिलाएं यह हैं प्रिक काइट बन जाएगी पतंग बन जाएगी ठीक है इसको पन चाहिए तो रोमबस भी कहे सकते हैं सम चतुर बुझे स्क्वाइर भी कह सकते हैं चारू साइड ने ब्राबर है तो इस तरीके से यह हमारे डाइग्राम स्ट्रक्चर जो है वो कम्प्लेट हो गया यह तो मुझे यह बराबर हो ना उसे हमेंसा सम चतुर बुझ कहना है ठीक है रॉमबस तो इस तरीके से सिंपल सिंपल से क्योशन दे वन टू फाइफ यह वन वन मार्क्स माने के पूरे पूरे चांस देते हैं अब अपने शांदार जो एक्साइज स्टार्ट करें कि उस नमर शिक करने जा रहे हैं ठीक है